दिल्ली सरकार के पड़ोसी राज्यों से अतिरिक्त पानी सप्लाई वाली याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को लेकर ऊपरी यमुना नदी बोर्ड से कहा है कि वो दिल्ली के निवासियों के सामने जल संकट के समाधान के लिए सभी हितधारक राज्यों की पांच जून को एक आपातकालीन बैठक आयोजित करें। सुप्रीम कोर्ट ने पड़ोसी राज्य Haryana से अतिरिक्त पानी की मांग करने वाली दिल्ली सरकार की याचिका पर सुनवाई के लिए अब छह जून की तारीख तय की। इस बीच बैठक की कार्रवाई और उठाए गए कदमों पर सुझाव भी मांगे हैं सुप्रीम कोर्ट। अब इस मामले की अगली सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में छह जून को होगी। कोर्ट ने इस दौरान अहम बैठक करने के निर्देश दिए हैं। दिल्ली सरकार की याचिका पर यह सुनवाई हुई आज और अब छह जून को होगी सुनवाई। राजा पटेल मेरे सहयोगी जुड़ चुके हैं मेरे साथ इस खबर पर। राजा, ऊपरी यमुना नदी बोर्ड को सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिए हैं कि दिल्ली के पड़ोसी राज्यों के साथ मीटिंग फिक्स करें और ये समाधान निकाला जाए कि दिल्ली के लिए पानी कैसे मुहैया कराया जा सकता है। अब इस मामले की अगली सुनवाई छह जून को है। आज क्या प्रोसीडिंग्स थी कोर्ट की, राजा तफसील से बताएं।
और बिल्कुल देखिए, जिस तरीके से दिल्ली में जल संकट है, जल संकट को लेकर दिल्ली सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी और याचिका के बाद आज पूरे मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई है। और जिस तरीके से पूरी तरीके से दिल्ली सरकार की बात करें, उन्होंने अपना पक्ष रखा क्योंकि दिल्ली में काफ़ी ज़्यादा पानी की किल्लत है। ऐसे में जो पड़ोसी राज्य है, चाहे Haryana की बात करें या फिर उत्तर प्रदेश की, उनसे एक महीने का अतिरिक्त पानी को लेकर ये पूरी याचिका लगाई गई थी। पूरे मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अब सुनवाई पूरी हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने जो पाँच जून को जिस तरीके से दिल्ली सरकार के जल बोर्ड के जो अधिकारी हैं और पड़ोसी राज्यों के जो जल अधिकारी हैं उनके साथ एक बैठक करने को कहा है और पूरी रिपोर्ट, विस्तृत रिपोर्ट को लेकर दोबारा से छह जून को इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई होगी। और जिस तरीके से बात करें जल बोर्ड के अधिकारियों के साथ जो यमुना नदी का बोर्ड है वो पूरी इस मामले को लेकर बैठक करेगा। बैठक में ये सुनिश्चित किया जाएगा कि अब जो अतिरिक्त पानी मांग रहे हैं, आखिरकार किन किन लोकेशंस पर काफी दिक्कतें आ रही हैं और किस तरीके से वहां पर जो अतिरिक्त पानी जो Haryana और उत्तर प्रदेश से दिल्ली मांग रहा है वो किस तरीके से पहुंचेगा। इस पूरे मामले को लेकर अब सुप्रीम कोर्ट छह जून को दोबारा सुनवाई करेगा। अब सुनवाई में देखने वाली बात होगी क्योंकि दिल्ली सरकार चाहता है कि उनको एक महीने का अतिरिक्त पानी दोनों राज्यों से मिले ताकि जो जल आपूर्ति है वो दिल्ली में पूरी हो सके, क्योंकि काफी ज्यादा परेशानी दिल्ली वासी यहाँ पर झेलते हुए नजर आ रहे हैं, गर्मी का चरम पर है। तो ऐसे में अब दिल्ली सरकार को उम्मीद हो कि उम्मीद है कि छह तारीख को जो सुनवाई होगी उसमें दिल्ली सरकार के पक्ष में फैसला आएगा। पर सुनवाई से पहले एक महत्वपूर्ण बैठक यहाँ पर सभी अधिकारी, जल बोर्ड के अधिकारी करते हुए नजर आएंगे। अब वो बैठक किस तरीके किस तरीके का नतीजा लेकर आती है, ये देखने वाली बात होगी। जी
बिल्कुल। हालांकि राजा, Haryana के मुख्यमंत्री नायब सैनी ने इस पूरे मामले को लेकर दिल्ली सरकार पर निशाना भी साधा। उन्होंने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को लेकर भी कहा कि वो झूठ बोलते हैं, हम पहले से ही ज्यादा पानी दे रहे हैं दिल्ली को। तो अब बैठक भी है, क्या लगता है आपको राजा, कोई समाधान निकल पाएगा Haryana की तरफ से इस मामले का?
और बिल्कुल देखिए, इस पूरे मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट काफी गंभीर है। ऐसे में अब मामला कोर्ट में है, तो जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने आपात बैठक के लिए कहा है, सभी जो राज्यों के अधिकारी हैं वो इस बैठक में मौजूद रहेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट भी लोगों की सुविधाओं को लेकर काफी गंभीर नजर आ रहा है। ऐसे में राजनीति भी देखने को मिल रही है। Haryana सरकार के तमाम जो नेता हैं वो लगातार दिल्ली सरकार पर निशाना साध रहे हैं कि जो पानी है वो काफी ज्यादा Haryana से दिल्ली पहुंच रहा है, उसके बावजूद पानी की किल्लत यहाँ पर दिल्ली में देखने को मिल रही है। ऐसे में जो जल मंत्री हैं आतिशी, वो कई बार जो है Haryana सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार को लेटर के माध्यम से पानी की मांग कर चुकी हैं, क्योंकि अब पूरा मामला एक कोर्ट में जा चुका है। कोर्ट की तरफ से मीटिंग के लिए कहा गया, बैठक के लिए कहा गया। छह तारीख को पूरे मामले की दोबारा सुनवाई होगी। क्या कुछ सुनवाई में रहता है, ये देखने वाली बात होगी। जी
राजा, दिल्ली के कौन कौन से इलाके पानी की ज्यादा किल्लत से जूझ रहे हैं, किन इलाकों में लोग ज्यादा परेशान हैं पानी के लिए अभी?
और बिल्कुल देखिए, जिस तरीके से दिल्ली की बात करें, चाणक्यपुरी में काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का लोगों को सामना करना पड़ रहा है। करोल बाग जो कि काफ़ी पोश इलाका है, यहाँ पर भी जो पानी है काफ़ी पानी को लेकर काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं जो बॉर्डर्स की बात करें तो तुगलकाबाद, बदरपुर बॉर्डर, ओखला, यहाँ पर भी पानी की काफ़ी ज़्यादा किल्लत है। यहाँ पर अठारह अठारह घंटे तक पानी नहीं पहुँच पा रहा, जो ऐसी जानकारी हमारे पास है। तो काफ़ी परेशानियाँ, कई ऐसी विधानसभा है जहाँ पर पानी की काफ़ी ज़्यादा परेशानी है, पर दिल्ली सरकार की तरफ से टैंकर पहुंचाए जा रहे हैं। पर आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि टैंकर पहुंचते ही दो से पाँच मिनट में ये टैंकर पूरी तरीके से खाली हो रहे हैं। तो काफ़ी ज़्यादा किल्लत अब दिल्ली में पानी को लेकर देखने को मिल रही है। जी।